हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Archana. आप सबका स्वागत है PARAD kitchen में। तो आज मैं सूजी और आलू से फिंगर फ्राइज़ बनाने जा रही हूँ। तो इसके लिए मैंने लिया है एक कप सूजी और पाँच आलू बॉईल करके लिया है। तो पहले मैं गैस पर चढ़ा रही हूँ पानी। एक कप सूजी लिया है तो ढाई कप पानी लिया है मैंने। पानी को बॉयल होने के लिए मैंने गैस पे पहले से चढ़ा रखा है। देखिए इसमें बुलबुले आने लगे, इसका मतलब है पानी हमारा बॉयल हो चुका है। अब हमें गैस को कर देना होगा बंद और फिर इसमें एक कप जो सूजी लिया था उसको अच्छे से डाल लेना है। अब इसे मिक्स कर लें और 10 मिनट के लिए ढक कर रहने दें। अब एक बड़ा सा पैन लेना है। अब इसमें मैंने लिया है बॉयल आलू। बॉयल आलू मैंने पहले ही बॉयल करके रखा हुआ था, जिससे ये थोड़ा सा हार्ड हो जाए। ज़्यादा इसे बॉयल नहीं करना है, ये थोड़ा हार्ड ही रहना चाहिए जिससे कद्दूकस करने में आसानी हो। तो मैं इधर कद्दूकस इस तरह से कर रही हूँ। देखिए कितना फाइन चॉप्ड हुआ है। मैं कद्दूकस इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मुझे कोई गांठें इसमें नहीं चाहिए। देखिए कितना अच्छा से हुआ है, कोई भी गांठें इसमें नहीं है। अब जो सूजी मैंने फुला रखा है उसको भी देखिए कितना अच्छा से फूल चुका है, उसको भी मैं इस पैन में मिला रही हूँ। पूरा इसमें डाल लेना है। अब इसमें आलू और सूजी हो रखा है। मैंने तीन प्याज को बारीक कट कर लिया है, उसे भी इसमें डाल लेंगे। बेसन लिया है मैंने तीन चम्मच, ज़्यादा नहीं लेना है हमें। और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर है ये, काला नमक, चाट मसाला, आमचूर पाउडर, हल्का ही इसे डालें, चिली फ्लेक्स, कद्दूकस किया हुआ अदरक, बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आप इस बात का इधर ध्यान रखिएगा, मैंने चिली फ्लेक्स भी डाला है और हरी मिर्च भी डाला है। अगर आप ज़्यादा तीखा नहीं पसंद करते हैं तो इसे आप छोड़ भी सकते हैं, अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डालिएगा। अब डाल रही हूँ सादा नमक। मैंने इसमें पहले काला नमक भी डाल रखा है, तो आपको इस बात का पूरा ध्यान रखना होगा कि हमारा नमक इसमें ज़्यादा न हो जाए। तो मैंने नमक डाल लिया। अब थोड़ा सा कसूरी मेथी ले रही हूँ। इसको इस तरह से हाथों पर रखकर थोड़ा रब कर लें और इसमें छिड़क लें। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें कि एक सॉफ्ट सा डो तैयार हो जाए और एक दूसरे में इसका फ्लेवर मिक्स हो जाए। मेरे बच्चों को कुछ नया और चटपटा सा खाने का हमेशा दिल करता रहता है, तो मैं कुछ नया ही ट्राई करती रहती हूँ और चाहती हूँ कि मेरे चैनल पे भी कुछ नया आते रहे। तो अगर आपको मेरा पसंद आता हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब इसे थोड़ा सा हाथों पर मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है और एक छोटा सा लोई लेकर के इस तरह से फिंगर का शेप दे देना है। तो हमारा फिंगर फ्राइज़ के लिए फिंगर तैयार है। मैं कुछ शेप तैयार करके प्लेट में रख ले रही हूँ। आप बच्चों को डिफरेंट भी शेप बनाकर दे सकते हैं, जो भी शेप बच्चों को पसंद आता हो उस तरह का शेप दे दें। देखिए मैंने इधर बॉल बनाया है। आप ट्रायंगल शेप, स्क्वायर शेप, किसी भी तरह का शेप बनाकर बच्चों को दे सकते हैं, जिससे बच्चे अट्रैक्ट होकर इसे खाने को मन करें। देखिए स्क्वायर शेप हो गया। ये बहुत ही अच्छा टेस्ट में भी लगेगा, बच्चे इसे खाने के लिए बार-बार मांगेंगे और ये हेल्दी भी है क्योंकि घर की चीज़ों से बनी हुई है।
तो मेरा ये फिंगर और बॉल दोनों तैयार हो चुका है। मैंने गैस पर पैन चढ़ाया है, साथ में डाल रखा है मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल। ये गर्म हो चुका है, इसे अच्छे से गर्म होने देना है, नहीं तो हमारा जो इसमें डो है वो फैल जाएगा। पूरा गर्म होने के बाद ही इसमें डालें फिंगर्स। डालने के बाद जब ये ऐसा ब्राउन कलर हो जाए तब इसे मीडियम पर थोड़ी देर फ्राई करें, जिससे ये कुरकुरा हो सके। देखिए बहुत ही खूबसूरत सा कलर आया है। इसका कलर निकलने के बाद भी एक से डार्क हो जाएगा, इसीलिए हमें इसी टाइम पर इसे निकाल लेना होगा। कितना खूबसूरत सा कलर आया है, गोल्डन ब्राउन कलर है, कितना अच्छा लगता है ये। तो मैंने इसे निकाल लिया। तो देखिए हमारा तो देखिए मेरा फिंगर फ्राइज़ तैयार हो चुका है। जितना सुंदर ये देखने में लग रहा है उतना कुरकुरा और टेस्टी भी है। इधर मैं आपको एक छोटा सा टिप्स देने जा रही हूँ। हमको जब फिंगर फ्राइज़ तलना है तो हमारा ऑयल पूरी तरह से गर्म हो जाना चाहिए। गर्म में ही इसको डालें ताकि आपका फिंगर फैले नहीं। जब ये थोड़ा सा येलो कलर हो जाए तभी इसे मीडियम फ्लेम पे करें और थोड़ी देर तक फ्राई करें जिससे ये क्रिस्पी हो सके। तो ये था आज का टिप्स। अगर आपने मैंने चैनल मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो आपके सब्सक्राइब करने और करवाने के लिए बहुत बहुत थैंक्स। और मैं हमेशा आपसे जुड़ी रहूँगी एक नए वीडियो के साथ। आप सबका इसके लिए मुझे सब्सक्राइब करना बहुत ही ज़रूरी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।